तो welcome back to the Minecraft और आज मैं आपके लिए बनाने वाला हूं एक लेवल अप XP farm. जी हाँ, अगर आप लोग अपने minecraft में एक सबसे बेस्ट सबसे बेस्ट आप लोग gold farm बनाना चाहते हो और साथ ही आप लोग चाहते हो कि आपको उसके मदद से एचपी भी मिले, तो आपको ये टेक्निक ज़रूर यूज़ करनी है। सबसे पहले तो आपको एक नेदर पोर्टल बनाना है। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले एक नेदर पोर्टल बना लेता हूँ। नेदर पोर्टल बनने के बाद आपको उसके अंदर चले जाना है। तो हम यहाँ पे नेदर के अंदर चलते हैं। तो हम यहाँ पे नेदर में आ चुके हैं। अब आपको एक एरिया ढूंढना है। आपको एक अच्छा सा एरिया आप लोग ढूंढ लीजिए, जैसे कि यहाँ पे ये प्लेन एरिया है। ओके, तो मैं यहीं पर जो है XP farm बना लेता हूँ। तो आप लोग इसी तरह से एक एरिया आप लोगों को ढूंढना है। तो अगर आप लोग चाहते हो कि ये एरिया आपको अच्छा नहीं लगा तो आप इसके बड़ा एरिया भी ढूंढ सकते हो। जैसे कि यहाँ से मैं एक बड़ा एरिया पे जाता हूँ, एक बड़ा एरिया ढूंढता हूँ। तो मैं सबसे पहले यहाँ पे एक अच्छा सा जो है एरिया जो है वो ढूंढ लेता हूँ। तो हम जो है यहीं पर एच अपना XP farm बनाएंगे, क्योंकि मुझे यहीं प्लेन एरिया मिला है। तो यहाँ पे आपको XP farm बनाने के लिए क्या करना है, सबसे पहले तो आपको यहाँ पे डिग करना है। तो आप यहाँ पे ब्लॉक डिग कर लीजिए। अगर आपके यहाँ पे लावा आ रहा है तो आप उसे बंद कर सकते हो। अगर आपके नीचे लावा है तो आपको कोई और एरिया ढूंढ लेना है। यहाँ पे लावा है तो मैं थोड़ा सा दूसरा एरिया जो है ढूंढूंगा। तो हमारा जो XP farm है वो यहाँ पे बनेगा, एक बेंच नेदर, नेदर पोर्ट्रस के नीचे। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं लाइटिंग कर देता हूँ। लाइटिंग करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको इस एरिया को सबसे पहले तो क्लीन कर देना है। आपको इसे पूरा थमतल ही रखना है, तो आप इसे क्लीन कर दीजिएगा। सबसे मिनी और छोटा XP farm है और आप इसे आसानी से बना भी सकते हो। तो आप इसे पूरा इस तरह से कवर जो है आपको इसे कर लेना है, आसपास के ब्लॉक को क्लीन कर लेना है। क्लीन करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, डिग करना है। दो वन टू, आपको यहाँ पे ये सारे ब्लॉक डिग करने हैं। आप डिग कर लीजिए। यहाँ से आपको तीन ब्लॉक नीचे जाना है। आप यहाँ से तीन ब्लॉक नीचे चले जाएं।
तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे भी मैं लाइटिंग कर देता हूँ ताकि आप लोग देख पाओ। यहाँ से आपको तीन ब्लॉक नीचे डिग करना है, तो मैं सबसे पहले डिग कर लेता हूँ। डिग कर लिया हमने, यहाँ पे देख सकते हो तीन ब्लॉक यहाँ पे डिग कर लिया। डिग होने के बाद आपको यहाँ पे एक एक ब्लॉक यहाँ से डिग कर लेना है इस तरह से, और यहाँ पे एक एरिया आपको इस तरह से बनाना है। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे एक एरिया आपको रूम की तरह बना लेना है, इस तरह से आपको बना लेना है। उसके बाद यहाँ पे ये वाला जो एरिया है यहाँ पे एक आपको चेस्ट रख देनी है। अब आप में से बहुत सारे लोग यहाँ पे गलती भी करते हैं, वो मैं आगे आपको बताऊंगा। आपको यहाँ पे दो ब्लॉक डिग करना है इस तरह से, आपको टू ब्लॉक नीचे आना है। उसके बाद यहाँ पे आपको इस तरह से तीसरे ब्लॉक को भी डिग कर लीजिए। यहाँ पे आपको चेस्ट रखनी है और चेस्ट के पीछे आपको हॉपर लगाने। तो आप जो है चेस्ट के पीछे हॉपर लगा दीजिए। चेस्ट के पीछे हॉपर लग चुके हैं। हॉपर लगने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे इस तरह से मैं इसे भी क्लीन कर देता हूँ। इस तरह से बना लेना है। बनने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले तो ट्रैप डोर लेने, आप ट्रैप डोर को यहाँ पे और यहाँ पे लगा दीजिए और उन्हें आपको ओपन कर लेना है। <coughs> ओपन करने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एक ब्लॉक इस तरह से लगा देना है। उसके बाद आपको इसके नीचे यहाँ पे स्लाइम रखने इस तरह से, और इसके ऊपर इसके ऊपर भी आपको स्लाइम लगाने इस तरह से। तो आप लोग देख सकते हो इस तरह से बना लेना है यहाँ पर। <coughs> बनने के बाद आप लोग यहाँ से ऊपर जाने के लिए आप अपने हिसाब से एरिया बना सकते हो। तो मैं यहाँ से ऊपर जाऊँगा। तो मैंने यहाँ से ऊपर जाने के लिए एक एरिया बना लिया। एरिया बनने के बाद मैं यहाँ से इस तरह से इसे भी जो है एक टेप डोर की मदद से इसे कवर कर लूँगा, इस तरह बना लूँगा ताकि मैं इसके ऊपर जा सकूँ। और यहाँ पर मैं एक ट्रैप डोर लगा दूँगा ताकि मैं इसे ऑन ओपन कर सकूँ। करने के बाद आपको इस तरफ आना है, लाइटिंग आपको जितनी भी लाइटिंग है उन्हें हटा देना है। यहाँ से आपको सारे में ट्रैप डोर लगाने हैं। आप ट्रैप डोर लगा दीजिए इस तरह से। उनके बाद इन ट्रैप डोर को आपको ओपन कर लेना है, ओपन कर लीजिएगा। उसके बाद आपको एक बीच वाले ब्लॉक पर जाना है, यानी कि आप लोग किसी भी एक ब्लॉक को ले सकते हो और वो आपको ऊपर आना है। ऊपर आइए इस तरह से।
इन वाले ब्लॉक को आप तोड़ दीजिए। यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, इसके ऊपर आपको क्या रखना है, इसके ऊपर आपको टेटल एग जो होते हैं उन्हें आपको लगाने हैं। तो आप यहाँ पे टेटल एग लगा दीजिएगा इस तरह से। तो आप लोग देख सकते हो हमने यहाँ पे लगा दिए। लगने के बाद अब आपके जो एचपी फार्म है पूरी तरह से रेडी है। अब आपको क्या करना है, बस आपको यहाँ पे एफ के चले जाना है। तो आपको ये एरिया यहाँ से क्लीन कर देना है और इससे आपको 20 ब्लॉक ऊपर एफ के एरिया बनाना है। तो मैं यहाँ से ऊपर चलता हूँ और मैं कुछ देर यहाँ पे वेट करूँगा। तो दोस्तों लगभग जो है तीन से चार मिनट हो चुके हैं और अब हम नीचे आ जाते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो पिगलिंग जो है यहाँ पे एक को जो है किल करने के लिए जाएंगे। जी हाँ, और वो डायरेक्ट हमारे ट्रैप में गिरेंगे। आपको यहाँ से नीचे आना है, उसके बाद आपको यहाँ पे आना है और आप लोग आसानी से यहाँ से इन्हें किल कर सकते हो। और जैसे ही आप इन्हें फर्स्ट बार किल करोगे तो ये लोग ऑटोमेटिक जो है और भी डबल यहाँ पे आना शुरू हो जाएंगे। जी हाँ, यहाँ पे देखिए और भी आएंगे। तो यहाँ पे मैं इसे भी किल कर देता हूँ। और सबसे पहले तो आपको ये वाला जो ट्रैप है इसे आपको ऑफ कर देना है। उसके बाद आपको इस तरफ आना है, इस तरफ आ जाना है। अब जो है आप लोग इसे आसानी से जो है यहाँ पे किल कर सकते हो इन्हें। और जैसे ही आप किल करोगे यहाँ पे ये सभी लोग आपको यहाँ पे मारने के लिए आ जाएंगे और उनके बदले में आपको यहाँ पे ढेर सारी जो है एचपी मिलती जाएंगी। तो दोस्तों आप लोग इसी तरह से एक छोटा फार्म बना सकते हो और आपको यहाँ पे ढेर सारी एचपी जो है कलेक्ट आप लोग कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।